अली अब्दुल अजीज को आप जानते ही होंगे। अली अब्दुल अजीज यूएफसी के फेमस मैनेजर्स में से एक है, यानी जो डेना वाइट से बात करता है अपने फाइटर्स की और उनके लिए बेस्ट फाइट को ऑर्गेनाइज करवाता है। ये मैनेजर का रोल क्या होता है ये अलग वीडियो में मैं बताऊंगा। अली अब्दुल अजीज जो है काफी बदनाम है एक चीज को लेकर कि इसके जो फाइटर्स हैं उनके खिलाफ जिनकी भी फाइट होती है, यानी कि जो क्लाइंट है अली, अली अब्दुल अजीज के, उनके खिलाफ जिसकी भी फाइट होती है उन एथलीट के खिलाफ अली अब्दुल अजीज कुछ कुछ बोलता रहता है। अभी दो दिन पहले Alexander Volkanovski ने एक इंटरव्यू दिया या फिर कहे एक वीडियो डाली अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसमें उन्होंने कहा कि Islam Makhachev की टीम उसे हल्के में ले रही है, मैं Islam Makhachev को नॉकआउट करूंगा और Islam Makhachev मुझे टेक डाउन कर ही नहीं पाएगा। और ये हैरानी हुई Alexander Volkanovski को देखकर कि किस तरीके से हबीब की पूरी टीम हल्के में ले रही है उसे। तो इसी को देख सुनकर अली अब्दुल अजीज ने एक इंटरव्यू दिया है तड़कता भड़कता, उसी के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं। तो सबसे पहले हमारी वीडियोस को अगर आप पसंद करते हैं तो लाइक का बटन दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। अली अब्दुल अजीज सबसे पहले यह बोले कि Alexander Volkanovski सठिया गए हैं। दूसरी बात उन्होंने कही कि Alexander Volkanovski को दो राउंड के अंदर खत्म कर दिया जाएगा, अलेक्जेंडर तीसरा राउंड नहीं देख पाएगा। फिर उनसे पूछा गया कैसे खत्म होगा, तो उन्होंने कहा कि ग्राउंड एंड पाउंड से खत्म करेंगे या फिर हम कोई सबमिशन देंगे, लेकिन सेकंड राउंड के अंदर आपको Alexander Volkanovski या तो टैप करता हुआ दिखाई देगा या बेहोश दिखाई देगा। अली अब्दुल अजीज ने यह कहा है कि Alexander Volkanovski पागल हो गया है, सठिया गया है। Alexander Volkanovski चाहता है कि कोई जल्दी से जल्दी विनिंग स्ट्रीक तोड़ दे Alexander Volkanovski की। उन्होंने कहा कि Alexander Volkanovski एक भी बार हारा नहीं है यूएफसी में, एक ग्रेट चैंपियन है, इस बात की मैं इज्जत करता हूं, लेकिन कहते हैं ना कि भिगो भिगो कर चप्पल मारना, वही बात की Alexander Volkanovski के साथ अली अब्दुल अजीज ने। अली अब्दुल अजीज ने कहा कि सबसे ग्रेट ये फेदर वेट है, लेकिन ये बात मत भूलो कि ये फेदर वेट है, ये लाइट वेट में नहीं लड़ सकता। किसी भी लाइट वेट के खिलाफ आप अलेक्जेंडर को उतारोगे तो अलेक्जेंडर नहीं जीत पाएगा, यहां तक कह दिया अली अब्दुल अजीज ने।
अली अब्दुल अजीज का कहना यह है कि Alexander Volkanovski को टेक डाउन भी करेंगे, Alexander Volkanovski को ग्राउंड एंड पाउंड भी करेंगे, Alexander Volkanovski को टैप आउट भी करवाएंगे। और उसके साथ साथ ये कहा कि जो एक वहम है इसके दिल में कि 145 में जैसे मुझे कोई नहीं हरा पाया, वैसे 155 में भी मुझे कोई नहीं हरा पाएगा, ये वहम दूर कर दिया जाएगा। और Islam Makhachev से ये दो या तीन साल बेल्ट जा ही नहीं रही है कहीं, कोई भी ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है जो Islam Makhachev के आसपास भी हो। यह बात कही अली अब्दुल अजीज ने। अब यह इंटरव्यू सुनने के बाद Alexander Volkanovski की तरफ से रिएक्शन आना तय है, क्योंकि जब अली अब्दुल अजीज का कोई भी फाइटर या उसका कोई भी क्लाइंट किसी दूसरे फाइटर के साथ फाइट करता है तो सीधा लड़ाई के अंदर ये अली अब्दुल अजीज कूद जाते हैं। तो अब Alexander Volkanovski की तरफ से क्या बातें आएंगी ये सुनने में मजा आएगा। लेकिन मैं हूं ना, टेंशन मत लेना, जैसे ही अली अब्दुल अजीज की बातों का रिएक्शन आएगा मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा। अब खुद देख लीजिए, माइंड गेम अब से चलना शुरू हो गए। फरवरी में फाइट है, लेकिन उधर से Alexander Volkanovski हर दूसरे तीसरे दिन प्रेशर बनाने की कोशिश करता है हबीब की टीम के ऊपर, और उधर से हबीब की टीम की तरफ से कोई ना कोई ऐसा बयान दे देता है जो Alexander Volkanovski को भड़काने की कोशिश करता है। तो ये सुपर फाइट होने वाली है और दोनों तरफ से ये जो बैक एंड फोर्थ बातें आएंगी इसमें हमें बहुत मजा आने वाला है। वीडियो कैसी लगी बताइएगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें दोस्तों, क्योंकि आपका सपोर्ट नहीं कम होना चाहिए। Take care.